खालिस्तान संगठन एक बार फिर भारत के खिलाब रच रहा साजिश 15 अगस्त को लेकर अलर्ट मोड पर दिल्ली पुलिश खालिस्तान संगठन एक बार फिर भारत के खिलाब सुतंतरता दिवस को लेकर बड़ी साजिश रच रहा है हारत में अलर्ट जारी क्या गया है बता दे कि 15 अगस्त के दिन या संगठन दिल्ली में जगा जगा पर खालिस्तान नारिवारी पोस्टर भी लगा सकते हैं इतना ही नहीं दिल्ली पुलीस को टारगेट कीलिंग के भी एंपुट मिले हैं कुफी अजन्सी को मिले जानकारी के बाद दिल्ली पुलीस पूरी तरह से अलर्ट पर आ गई है दिल्ली पुलीस कमेशनर ने इसे लेकर हाई लेवल मीटिंग में बुलाई थी और दिल्ली पुलीस के स्पेशल सेल को भी अलर्ट पर रखा गया है पंदर अगस्त को देखते वे पुलीस कोई भी लापरवाही बरतनार नहीं चाहती है गौर करे तो भारत में भी खालिस्तान घटनाओं में इजाफा देखने को मिल रहा है हाली में राजधानी दिल्ली में ऐसी कई घटनाई देखने को मिली है जब दिल्ली मेट्रो समित कई जगहों पर खालिस्तान के समर्थन में पोस्टर लग चुके है इन सब को देखते वे स्वतंतरता दिवस को लेकर दिल्ली पुलीस ने चौक सी बढ़ा दी है स्वतंतरता दिवस पर प्रधान मंतिर नरिंदर मोदी लाल किली पर तिरंगा फैर आएंगे इसे रेकर सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये जा रहे है हाली में पंजाब पुलीस ने खलिस्तानियों के नेटवर्ट पर बड़ी कारवाई की थी पुलीस ने गनाड़ा में बैठे खलिस्तान आतंकी लखवीर सी उर्फ लांड़ा के तीन साथियों को गरफतार किया था पुलीस ने लांडा के जिनसाथियों को गिरफतार किया था विजबरण वसूली नेटवर्क पाकिस्तान से आने वाले हत्यार ड्रक्स और अन्य क्राइम में शामल थे इस दारान पंजाब DZP गौरव यादव ने बताये कि गरफतार के गए अपरादी का संबंध गनाडा में शिपे आतंक बादी लखबीर, लांडा के साथ है तीनो आरोपी संगठित अपराध और जबरण वसूली का एक बड़ा नेटवर्क चला रहे थे सभी तत्यों की जाच के बाद जालंधर पुलीस ने एक ट्राम्प लगा कर इनए गरफतार किया उन्होंने बताया कि तीनो आरोपियों को विदेशी हैंडलर्स ने प्रती द्वांदी गिरों के सदस्यों को खत्म करने का काम सौपा था